नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel fact master पर। दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। यूपी बोर्ड परीक्षा का परिणाम, टीटी के लिए आजीवन का प्रस्ताव, अनुदेशकों का प्रदर्शन, अनुदेशक लगातार जो है मांग कर रहे हैं और जो पीटी का एग्ज़ाम होगा उसकी अपडेट, साथ ही साथ में जो प्राचार्य पद के लिए इंटरव्यू है वो कब से होंगे इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यूपी बोर्ड की तरफ से जो है जुलाई में परीक्षा परिणाम घोषित हो सकते हैं। दसवीं और बारहवीं को लेकर के यूपी बोर्ड ने जो है सजेशन मांगा था, लगभग 4000 सजेशन यहाँ पर मिले थे और इन जो 4000 सजेशन मिले हैं इनको मुख्यमंत्री के सामने पेश किया जाएगा। उसके बाद क्लियर किया जाएगा कि किस प्रकार से टेंथ और ट्वेल्थ में जो है नंबर दिए जाएं अभ्यर्थियों को। यूपी बोर्ड दसवीं और बारहवीं को परीक्षार्थियों को प्रमोट करने के लिए मंथन जारी है। अभी तक चार चार हज़ार सुझाव आ चुके हैं। राजकीय इंटर कॉलेज कॉलेजों में प्रधानाचार्य, अभिभावक संघ के पदाधिकारी व बच्चों के अभिभावक शामिल हैं। सभी से सुझाव मांगे गए थे, लगभग चार हज़ार सुझाव यहाँ पर भेजे हैं। ऐसे में इन सुझावों पर विभाग मंथन करेगा। सभी सुझाव मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के समक्ष प्रस्तुत किए जाएंगे। वहीं सभी सुझाव पर यूपी बोर्ड के अधिकारी भी गहराई से मंथन करेंगे। अधिकारियों के मुताबिक अभी तक आए सुझावों में परिणाम जारी करने का फार्मूला खोजा जा रहा है। दरअसल पिछले दिनों मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दसवीं और बारहवीं के छप्पन लाख से अधिक परीक्षार्थियों को प्रोन्नत करने का निर्णय लिया, जिसके बाद से लखनऊ माध्यमिक शिक्षा शिविर कार्यालय प्रयागराज मुख्यालय में बैठकों का दौर जारी है। इसके बाद मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में बैठक होनी है। अधिकारियों के सामने चुनौती कौन सी है? अधिकारियों ने कहा कि परीक्षार्थियों को सीधे प्रमोट करने में एक बड़ी चुनौती है। अधिकारियों ने बताया, माध्यमिक शिक्षा परिषद पहली बार कोरोना संक्रमण की वजह से हाई स्कूल इंटर परीक्षाएं रद्द कर चुका है। ऐसे में बिना परीक्षा के प्रमोट कैसे किया जाए, किस प्रकार जो है अभ्यर्थियों को जो है नंबर आवंटित किए जाएं, इन सब चीज़ों को विशेष ध्यान में रखा जाएगा। छात्रों के भविष्य से खिलवाड़ ना हो, इसका भी ध्यान दिया जा रहा है। संस्था जो जो संस्थाएं हैं उनकी भी राय इसमें जानी गई है। शासन के अफसरों ने प्रतियोगी परीक्षा कराने वाली संस्थाओं से भी हाई स्कूल व इंटर के अंकों को लेकर के मंथन किया है। तो दोस्तों, देखने वाली बात ये होगी कि समाज के जितने भी वर्ग हैं सबसे जो है ईमेल के जरिए सुझाव मांगे गए थे। चार हज़ार सुझाव यूपी बोर्ड को मिले हैं। अब इन चार हज़ार सुझावों पर किस प्रकार से प्रमोट किया जाए, इस पे अंतिम मोहर मुख्यमंत्री की लग, लगनी है। जैसे ही मुख्यमंत्री इस सुझावों को मानते हैं और साथ ही साथ में जो अधिकारी हैं वो आपस में बैठ करके कोई ना कोई फार्मूला इन चार हज़ार सुझावों में से निकालेंगे, ताकि जो अभ्यर्थी हैं उनको अच्छे अंक मिले और साथ ही साथ सब किसी को ये भी ना लगे कि जो है मुझे अंक कम अंक कम मिले हैं। तो बहुत सारी चीज़ें इस पर मंथन जारी है।
बात करें अगर टीटी की तो दोस्तों टीटी को आजीवन मान्य करने के लिए शासन को प्रस्ताव भेजा गया है। अब शासन उस पर अपनी अंतिम मोहर जब लगाएगा, क्योंकि पीएनपी की तरफ़ से ये प्रस्ताव भेजा जा चुका है, साथ ही साथ दो, दो हज़ार बीस की टीटी होनी है। संभावित शिक्षक पात्रता परीक्षा को देखते हुए भेजा गया है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से कहा गया है 2020-21 की उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा कराने के लिए 15 जून से आवेदन शुरू करने का प्रस्ताव भेजा गया था। तो दोस्तों टीटी 2020 के लिए पुनः जो अगर ये प्रस्ताव मान लिया जाता है तो पुनः एक जो है संशोधित विज्ञापन आएगा और निश्चित रूप से जो है टीटी 2020 के लिए जो संशोधन होगा उसमें टीटी आजीवन मान्य कर दी जाएगी। फिलहाल 2011 से लगा करके जितने भी सर्टिफिकेट अभी तक अनवैलिड हुए हैं उनको नए सिरे से भी जारी किया जाएगा। प्रदेश में लगभग उनतीस हजार अनुदेशक कार्यरत हैं और अनुदेशकों ने योगी सरकार से नियमित करने की मांग की है। पंद्रह दिनों से लगातार ट्विटर पर आवाज़ उठा रहे हैं। अनुदेशकों में ट्विटर कंट्रोल रूम के नाम से पाँच अनुदेशकों की टीम इसे संचालित कर रही है, जिसके आह्वान पर पूरे प्रदेश के अनुदेशक सप्ताह में तीन बार ट्विटर का नियमितीकरण को लेकर आवाज़ उठा रहे हैं। तो दोस्तों पंद्रह दिन से लगातार जो है ट्वीट कर रहे हैं और इनका 2013 में केंद्र सरकार की अनुमति से सात हज़ार रुपये इनका वेतन था और बढ़ा करके आठ हज़ार चार सौ सत्तर रुपये किया गया। 2017 में योगी सरकार ने मानदेय सत्रह हज़ार रुपये का प्रस्ताव भारत सरकार को भेजा, जिसे केंद्र ने स्वीकृति दे दी। परंतु दुख इस बात का है कि आज साढ़े चार वर्ष हो गए हैं, लेकिन राज्य सरकार ने अनुदेशकों का बड़ा मानदेय नहीं दिया है, जबकि उच्च न्यायालय ने दो बार बड़े मानदेय को देने का आदेश दिया है। अनुदेशकों का कहना है कि योगी सरकार बल्कि घटाकर सात हज़ार रुपये देने लगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अनुदेशकों को 2019 में नियमित करने का वादा भी किया था, परंतु अभी तक नहीं किया गया। इस वजह से जो है लगातार ट्विटर पर अनुदेशक अभियान चलाए हुए हैं और उनका प्रदर्शन सोशल साइट्स पे लगातार जारी है। बात करेंगे अगर पीटी की तो दोस्तों प्रारंभिक अर्हता परीक्षा इसके लिए लगभग नौ लाख बीस हजार रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और जबकि चार लाख सतहत्तर हजार लोग अपना फार्म पूरी तरीके से भर चुके हैं। और ये परीक्षा की अगर बात करें तो परीक्षा अगस्त में हो सकती है, यानी कि अभी जून चल रहा है, जुलाई का महीना आपके, आपको मिलेगा। जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो साइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर दें और साथ ही साथ पूरा फॉर्म अपना फिल कर लें और पीटी की तैयारी जरूर करें, क्योंकि आयोग के अध्यक्ष ने कहा है कि समूह गा के पदों पर चयन के लिए अभ्यर्थियों का पीटी में शामिल होना अनिवार्य है। आयोग की ओर से विज्ञापित किए जाने वाले किसी भी पद पर चयन की मुख्य परीक्षा के लिए श्रेणीवार शॉर्ट लिस्टिंग पीटी के स्कोर के आधार पर होगी।
पीटी में शामिल नहीं हुआ तो मुख्य परीक्षा में आवेदन नहीं कर पाएगा और तीन महीने में 6000 पदों की भर्तियों के लिए रिज़ल्ट भी घोषित होंगे। आयोग के अध्यक्ष ने कहा कि पीटी की तैयारियों के साथ जो पुरानी भर्तियों का बैकलॉग है, उसको समाप्त करना प्राथमिकता है। उम्मीद है जून जून से अगस्त तक पुरानी भर्तियों से जुड़े हुए 6000 पदों के लिए अंतिम चयन परिणाम घोषित हो जाएगा। दोस्तों, जिन अभ्यर्थियों ने पीटी के लिए जो है फॉर्म अभी तक नहीं सबमिट किया है, हाई स्कूल पास है तो फॉर्म सबमिट करें और ये सर्टिफिकेट गेन करें, उसके बाद जो भर्तियाँ आएँगी उसमें वो अप्लाई कर पाएँगे। दोस्तों, एनडीए के लिए जो है परीक्षा के लिए आवेदन शुरू हो गए हैं। उनतीस जून तक मौका है फॉर्म भरने का। बारहवीं पास युवा जो है अप्लाई इसमें कर सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन 9 जून को जारी हो चुका है। यदि आप एनडीए में जाना चाहते हैं, आपके अंदर जज्बा है, तो निश्चित रूप से जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कई तरीके से सफलता डॉट कॉम पे जो है पढ़ाने की कोचिंग भी चल रही है, उसको भी आप देख सकते हैं। ये सुविधाएँ इतनी मिलेंगी, इतने क्लासेस भी मिलेंगे और लगभग इसमें छप्पन हज़ार वेतन मिलता है। तो जो अभ्यर्थी ट्वेल्थ पास हैं, निश्चित रूप से एनडीए का फॉर्म भरें और साथ ही साथ सफलता डॉट कॉम पर जा कर के पढ़ाई भी कर सकते हैं। इसमें कैटेगरी वाइज यहाँ पर दिया हुआ है। आर्मी विंग में किसी भी स्ट्रीम से बारहवीं पास या समकक्ष परीक्षा, एयरफोर्स और नेवल विंग में मैथ फिजिक्स स्ट्रीम के साथ बारहवीं पास और समकक्ष परीक्षा। एज की अगर बात करें तो जन्म 2 जनवरी 2003 से पहले और 1 जनवरी 2006 के बाद ना हुआ हो, वही लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कोविड के कारण अभिलेख सत्यापन और इंटरव्यू स्थगित हो गए थे प्राचार्य पद के लिए। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का भी इंतजार है और 290 पदों पर जो है सत्यापन और इंटरव्यू होने थे। तो दोस्तों, ये इंटरव्यू जल्द ही शुरू हो जाएँगे। अपात्रों के चयन पर सवाल आयोग ने मांगी प्रतीक्षा सूची। दोस्तों, ये मामला एलटी ग्रेड का है। एलटी ग्रेड हिंदी में अपात्र अभ्यर्थियों के चयन पर सवाल उठाते हुए अन्य अभ्यर्थियों ने मांग की उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रतीक्षा सूची जारी करे और पात्रता के बावजूद जो अभ्यर्थी चयन से वंचित हो गए उन्हें चयनित किया जाए। ये एलटी ग्रेड के अभ्यर्थियों ने निरस्त और हो अपात्रों का जो चयन हुआ है उनको हटा करके जो प्रतीक्षा सूची वाले छात्र हैं उनको लिया जाए। 290 पदों पर प्राचार्य के लिए जो भर्ती होनी है, इसके लिए लिखित परीक्षा पिछले साल 29 अक्टूबर को आयोजित की गई थी। प्राचार्य पद की भर्ती के कुल 917 अभ्यर्थी पंजीकृत थे और इनमें से 743 अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। तो दोस्तों, इसके इंटरव्यू और जो अभिलेख सत्यापन है, इसकी सूचना जो है जल्द ही दी जाएगी।
साथ ही साथ अगर बात करें असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा की तो इसका भी इंतजार है। अशासकीय महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या छियालीस के तहत एक विषय भूगर्भ विज्ञान में असिस्टेंट प्रोफेसर के एक पद, विज्ञापन संख्या पचास के तहत उनचास विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के दो हज़ार दो पदों पर भर्ती होनी है। इसके लिए तकरीबन एक लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। लिखित परीक्षा 26 मई को प्रस्तावित थी, लेकिन स्थगित कर दी गई। अभ्यर्थियों को अब नई परीक्षा तिथि का इंतजार है। परीक्षा प्रयागराज के विभिन्न केंद्रों में अलग अलग चरणों में आयोजित की जाएगी। यूपी एचईएससी के सूत्रों के मुताबिक परीक्षा की नई तारीखें जारी होने में थोड़ा वक्त लग सकता है। दरअसल कोविड के कारण स्थगित हुई अन्य भर्ती संस्थानों की परीक्षाओं की नई तारीखें जारी की जा रही हैं। ऐसे में देखना यह होगा कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा तिथि अन्य परीक्षा तिथियों से टकराए ना, क्योंकि आयोग ने जो है अपना कैलेंडर जारी कर दिया है। कैलेंडर आपने मेरे कम्युनिटी टैब में देखा होगा और मैंने वीडियो के माध्यम से भी कल के वीडियो में आपको सूचित भी किया है। दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर भी कीजिए। जल्द ही मिलेंगे एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।